जय माता की दोस्तों, कैसे हो आप सब? दोस्तों, आप सभी का हार्दिक स्वागत है Mahakali Bhagat Gyan यूट्यूब चैनल में। तो दोस्तों, आज की इस वीडियो में मैं आप सभी भक्तों को बताने वाली हूँ माता काली की सिद्धि प्राप्त करने का मंत्र, जिसको मात्र आप लोगों को 21 बार बोलना है लौंग हाथ में लेके। उसी समय आपको माता महाकाली की सिद्धि मिल जाएगी जब आप इस मंत्र को 21 बार बोलेंगे। तो कुछ माता काली के ऐसे भक्त हैं जो माता काली की सिद्धि प्राप्त करना चाहते हैं और सिद्धि को प्राप्त करने के लिए वो मंदिरों में जाके हाजिरियाँ भी भरते हैं और सिद्धि को प्राप्त करने के लिए माता काली के बीज मंत्रों का जाप करते हैं, माँ काली का आह्वान करते हैं, पूजा पाठ करते हैं, सब कुछ करते हैं एक सिद्धि को प्राप्त करने के लिए। और इतना तो आप लोगों को पता ही होगा, माँ काली की नहीं अन्य देवी देवता की हमें सिद्धि तो ज़रूर करनी होती है। सिद्धि के बगैर जब तक हमारे पास किसी भी देवी देवता की जिसकी हम मान्यता कर रहे हैं उसकी हमारे पास सिद्धि नहीं होगी, तब तक हमारे देवी देवता कोई भी कार्य नहीं करते हैं। तो सिद्धि को प्राप्त करने के लिए हर तरह के मंत्र होते हैं, लेकिन कुछ मंत्र ऐसे होते हैं जिससे आपको आ, समय लग जाता है सिद्धि को प्राप्त करने में, और कुछ मंत्र ऐसे होते हैं जिस मंत्रों से आप लोगों को तुरंत माता काली की सिद्धि मिल जाती है। तो आज मैं आप लोगों को इस वीडियो के माध्यम से वही मंत्र बताने जा रही हूँ जिस मंत्र को आप लोगों को इस तरह से 21 बार बोलना है। जैसे जैसे मैं आप लोगों को इस वीडियो के माध्यम से बताऊंगी उसी स्टेप को आपको फॉलो करके माँ काली के इस मंत्र को जपना है 21 बार, ठीक है। जैसे ही आप लोग माता काली के इस मंत्र को 21 बार जपेंगे तो आपको माता काली की सिद्धि उसी समय मिल जाएगी। अन्यथा अगर आप किसी और देवी देवता की भी सिद्धि लेना चाहते हैं जिसकी आप मान्यता करते हैं, जैसे बहुत से लोग होते हैं माता काली की भी भक्ति करते हैं, भोले बाबा की भक्ति करते हैं और भी देवी देवताओं की भक्ति करते हैं, तो उन्हीं लोगों के लिए भी है वीडियो कि अगर आप अन्य देवी देवता की सिद्धि को भी प्राप्त करना चाहते हैं तो आप इसी मंत्र से उस देवी देवता की सिद्धि को प्राप्त कर सकते हैं जिसको आप चाहते हैं। तो चलिए दोस्तों, मैं आप सभी भक्तों को इस वीडियो के माध्यम से पूरी जानकारी के साथ बताऊंगी, लेकिन बताने से पहले आप सभी भक्तों से एक रिक्वेस्ट करना चाहती हूं, अगर आप Mahakali Bhagat Gyan यूट्यूब चैनल पर नए आए हो तो चैनल को जल्दी से subscribe to like share comment ज़रूर कर लेना, क्योंकि यहाँ पर आप लोगों को ऐसी ऐसी जानकारी आगे आगे मिलने वाली है जो आज तक आपको कहीं भी और किसी भी चैनल पर नहीं मिली होगी। तो भक्तों, जो मंत्र मैं आप लोगों को दूंगी वो मैं आपको बाद में दूंगी, लेकिन पहले ये बता देती हूँ आपको इसका इस्तेमाल कैसे करना है, ठीक है।
तो मंत्र जो है थोड़ा बड़ा है तो उसको सबसे पहले आप लोगों को एक नोटबुक में लिख लेना है, ठीक है? लिख के फिर उसको याद करना है। जब तक वो आपको प्रॉपर तरीके से याद ना हो जाए, तब तक आप उस मंत्र का प्रयोग ना करें, ठीक है? क्योंकि गलती होगी तो आपको फल नहीं मिलेगा, सिद्धि नहीं मिलेगी। इसीलिए आप पहले उसको सही से याद करें, बिल्कुल नियम के साथ याद करने के बाद ही आप इस मंत्र का प्रयोग करना। तो आपको करना क्या है, इक्कीस लौंग लेनी है, ठीक है? इक्कीस लौंग लेके अपने हाथ में, दोनों हाथों में रखनी है और आंखें बंद करके माता काली के इस मंत्र को आपको इक्कीस बार ही बोलना है। वो भी कब? शनिवार के दिन, ठीक है? शनिवार के दिन आपको ये कार्य करना है रात्रि आठ बजे से लेके दस बजे के बीच में। इन दो, दोनों समय में से आप किसी भी टाइम पे ये कार्य कर सकते हैं। तो आपको करना क्या है, इक्कीस लौंग हाथों में ले लेनी है, आंखें बंद पूरी होनी चाहिए आपकी, ध्यान पूरा माता काली की ओर होनी चाहिए, ठीक है? जिसकी आप सिद्धि लेना चाहते हैं उस देवी देवता की तरफ आपका ध्यान होना चाहिए। फिर उसके बाद आपको इस मंत्र को इक्कीस बार बोलना है, ठीक है? इक्कीस बार जैसे ही आप लोग इस मंत्र को बोलेंगे तो तुरंत आप लोगों के शरीर में कुछ इस तरह की चीज़ें होंगी, घटनाएं होंगी जो आपको स्वयं खुद दिखेंगी। मतलब कि ये होता है जब माता की सिद्धि आपको मिल जाएगी इस मंत्र के ज़रिए से, तो आपके शरीर में तरह तरह के बदलाव आएंगे और जब आप मंत्र को बैठ के जपोगे तो आपको डर भी लगेगा और कपकपी भी छूटेगी और आपके रोंगटे पूरे खड़े हो जाएंगे और पसीने में आप लोग पूरी तरह से हो जाएंगे। तो इस तरह से आप लोगों को करना है जैसे मैंने आप लोगों को बताया है, ठीक है? अब आपको ये बता देती हूँ मैं कि मंत्र कौन सा है। पहले आप स्क्रीन पे सामने मंत्र को देख लो, फिर उसके बाद आप इसका प्रयोग करना। उस पार से आती बुढ़िया छुतरी तिसके कांधे पे, सर के पेटारी वह पेटारी कौन कौन सरवाण कु पोरा सा समान, अमुक के अंग को व्यथा तन पीर लवटी गिरे उसके कलेजे तीर आगे पिता ईश्वर महादेव की दुहाई फूरो मंत्र गोरखनाथ वाचा, ठीक है? ये वाला मंत्र है जो आप सामने स्क्रीन पे आप लोगों को दिख भी रहा है। अब आप इसको नोट करें, फिर उसके बाद इसका प्रयोग करें और माता काली की सिद्धि, अन्य देवी देवता की सिद्धियों को प्राप्त करें। ये मंत्र दो तरह में कार्य करता है, एक तो देवी देवता की सिद्धि को प्राप्त करने के लिए, दूसरी ओर आपके शरीर में कितना भी गहरा, कितना भी तेज दर्द हो, तब आप इस मंत्र को तीन बार बोलेंगे या एक बार, तो उसी समय दर्द वर्द सब कुछ बंद हो जाता है। तो चलिए भक्तों, मैंने आपको अच्छे से समझा दिया। अगर कुछ पूछना है कमेंट करके पूछ सकते हैं। अब हम आपसे मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय माता काली, हर हर महादेव। माता काली आपकी मनोकामना पूरी।